हलो फ्रेंड्स, वेलकम टूडेज डेली केसी, आज बताऊंगी हल्दी वाला पानी पीने के 10 फायदे भारतिये खाने में हल्दी एक एहम मसाला है, सभी के गरों में हल्दी आसानी से मिल जाती है हल्दी के गुणों का आयूरवेद में भी जिक्र किया गया है, ब्यूटी से लेकर इम्म्यूनिटी बढ़ाने तक हल्दी कई चमतकारी फायदे पहुचाती है हल्दी में एंटिसेप्टिक गुण होते हैं, जिसकी वज़ा से इसे दवा के रूप में भी इस्तमाल किया जाता है सुबह खाली पेट हल्दी वाला पानी पीने से सेहत को कई फायदे मिलते हैं हल्दी को सेहत के गुड़ों का खजाना कहा गया है क्यूंकि हल्दी में एंटि ओक्सिडेंट, विटमिन, खरीच, विटमिन, सी, पोटेशियम, आईरन, मैंगनीज और फाइबर जैसे गुड़ पाये जाते हैं जो शरीर को लाप पहुचाने में मददगार है अगर आप सुबा खाली पेट हल्दी वाले पानी का सेवन करते हैं तो शरीर को कई लाप पहुचा सकते हैं तो चलिए जानते हैं हल्दी वाले पानी के फायदे लेकिन उससे पहले जान लेते हैं हल्दी वाला पानी कैसे बनाए हल्दी वाला पानी तयार करने के लिए आप ताजा हल्दी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं इसके लिए हल्दी का एक टुकड़ा लेकर पानी में डाल कर रात भर के लिए भीगो दे सुबा इस पानी को पी ले आप चाहें तो एक गिलास पानी में आधा टीस्पून हल्दी डाल कर रात भर के लिए छोड़ दे और सुबह इसे गुनगुना पी ले आपको हल्दी वाला पानी सुबह खाली पेट पीने से क्या फायदे मिलते हैं अब मैं वो बताऊंगी नमबर वन तेजी से वजन घटाए खाली पेट हल्दी वाला पानी पीने से मुटापा कम हो जाता है वजन घटाने वाले लोगों के लिए हल्दी वाला पानी बहत फायदेमंद हो सकता है आप चाहें तो हल्दी के साथ पानी में थोड़ा सा अद्रक का रज भी मिला सकते हैं इसे गरम करके चाय की तरह पीना है नमबर टू गठिया में राहत हल्दी में एंटी इंफ्लेमेटरी गुण पाए जाते हैं जो रिमेटरी आर्थराइटेस और ओस्टिव आर्थराइटेस के रोग्यों के लिए फायदे मन्द होते हैं हल्दी वाला पानी पीने से जोडों के दर्द की समस्या को कम किया जा सकता है इसमें एंटी आकसिडेंट होते हैं जो शरीर की कोशिकाओं को फ्री राडिकल से होने वाले नुकसान से बचाते हैं हल्दी वाला पानी सूजन को कम करता है नमँबर थी, पाचन होगा मजबूत हल्दी वाला पानी पीने से पाचन संबंदी समस्याओं को दूर किया जा सकता है हल्दी में मौजूत कुरकुमिन कमपाउंट गौल ब्लैडर से पित्ते को निकालने में मदद करते हैं जिससे पाचन में मदद मिलती है हल्दी वाला पानी से लिवर डिटोक्सिफाई होता है इससे गैस और सूजन की समस्या कम होती है 4. इम्यून सिस्टम बनाए मजबूत हल्दी में मौजूत एंटी इंफ्रमेटरी गुण इम्यूनिटी स्ट्रॉंग रखते हुए व्यक्ती को कई तरह के संक्रमर और रोगों से दूर रखने में मदद कर सकते हैं स्ट्रोंग इम्मुनिटी के लिए रोजाना खाली पेट हल्दी वाला पानी पीने से लाब मिल सकता है। हल्दी में मौजूद लिपोपॉली सैकराइट की मदद से शरीर में रोग प्रतिरोधक शमता बढ़ाने वाले सेल्स बढ़ते हैं। नमबर फाइव डाइब्यटीज में फायदे मंद्ध। डाइब्यटीज से पीडित लोगों के लिए हल्दी का पानी वरदान साबित हो सकता है। हल्दी में मौझूद कूर्कुमिन रक्त शरकरा के इस्तर को सामानने रखते हुए डायबिटीस के खत्रे को कम कर सकता है। 6. तवचा और बालों की सेहत का रखे ध्यान हल्दी के पानी पीने से खून साफ होता है और शरीर में मौझूद विशाक्त तत्मों को बाहर निकलने में मदद मिलती है। 7. हार्ट के लिए फाइदेमंद हल्दी में पाया जाने वाला कुर्कुमिन दिल की सेहत के लिए फाइदेमंद होता है। इसमें भरपूर मात्रा में एंटी ओक्सिडेंट पाया जाता है जो दिल से जुड़ी बिमारियों को कम करने में मदद करता है। अगर आप नियमित रूप से हल्दी वाला पानी पीते हैं तो आपका हार्ट हेल्थ सही रहता है। नमबर एट होर्मोन की समस्याइं होती हैं खतम जिन महिलाओं के शरीर में होर्मोन इंबैलेंस की समस्या होती है उन्हें हल्दी वाला पानी पीने से फाइदा होता है। हल्दी पानी पीने से PCOS, PCOD और thyroid की समस्या में राहत मिलती है, हल्दी का पानी महिलाओं में hormones की दिक्कत को खतम करता है, जिससे conceive करने में असानी होती है सूजन की वज़ा से ब्लोटिंग की समस्या होती है, हल्दी पानी, digestion को सही करने के साथ आतों की lining में हो रही सूजन को खतम करता है, जिससे ब्लोटिंग की दिक्कत में राहत मिलती है 10. आखों के आईबैक की समस्या खतम Anti-inflammatory गुण होने की वज़र से जिन लोगों के आखों के नीचे आईबैक्स बन जाते हैं, उन्हें हल्दी का पानी पीने से ये सूजन की समस्या खतम होती है दोस्तों अगर ये जानकारी अच्छी लगी हो तो like, share, subscribe कीजिए Thanks for watching this video. See you soon.